Hello everyone, very good morning to all of you. आज के वीडियो में एक नए माह के करंट अफेयर की शुरुआत करेंगे। आज से SEPTEMBER का पहला दिन लग रहा है। सारे करंट अफेयर इंपॉर्टेंट हैं, वीडियो को अंतिम तक ध्यान से देखिएगा। करंट अफेयर की पीडीएफ आप टेलीग्राम ग्रुप से मेरे डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम का ऑफिशियल लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आज की दो सबसे बड़ी हेडलाइन ये है कि पहली बार कोई ऐसी भारतीय महिला बनी है जिन्होंने ओलंपिक्स में दो स्वर्ण पदक जीत लिए हैं। अब ये कौन है, इनके बारे में वीडियो में मैं आपको बताऊँगा, और साथ में ये कौन सी राज्य सरकार है जिसने महिलाओं के विवाह की उम्र जिसकी न्यूनतम आयु थी उसको बढ़ा दिया है और बढ़ाकर कितना कर दिया है। सबसे पहले बात करेंगे पिछले वीडियो के क्वेश्चन की। मैंने आपसे सवाल यह पूछा था कि गैलस गैलस डोमेस्टिकस ये किसका साइंटिफिक नेम है, तो इसका सही आंसर है ये मुर्गी का साइंटिफिक नेम है जिसको बोलते हैं गैलस गैलस डोमेस्टिकस। इसी तरीके से सांप का क्या होता है या कोबरा का, जिसको बोलते हैं नाजा नाजा, क्या बोलते हैं? नाजा नाजा। एक कंफ्यूजन रहता है कई लोगों को, जैसे कि अगर पूछा जाता है कि सर्प का या सांप का साइंटिफिक नेम, तो मैक्सिमम लोग उसमें नाजा नाजा लगा देते हैं, जबकि सही आंसर है कि ये कोबरा, जिसको नाग बोला जाता है ना, तो उसी का साइंटिफिक नेम है नाजा नाजा। अगर आपसे पूछा जाए स्नेक मतलब एक कॉमन सांप का साइंटिफिक नेम क्या है, तो इसको बोलते हैं सर्पेंटस। क्या बोलते हैं? सर्पेंटस। आज एक बड़ा अनाउंसमेंट है, RRB NTPC की वैकेंसीज आपको पता ही है निकल चुकी हैं। ग्रुप डी का भी आगे एग्जाम लगा है और एएलपी टेक्नीशियन मतलब असिस्टेंट लोको पायलट और टेक्नीशियन का भी लगा है। आप रेलवे का कोई भी एग्जाम देने जा रहे हैं तो ये किताब हमारी लॉन्च हो चुकी है। ये किताब वन स्टॉप सॉल्यूशन है, आप इन्हें जानते होंगे। ये है अरुण सर, रीजनिंग पढ़ाते हैं करियर विल में। इनके साथ मिलकर मैंने और काजल मैम जो कि साइंस पढ़ाती हैं, हम तीनों ने एक साथ मिलकर ये किताब लॉन्च करी हुई है। इस किताब में हम तीनों का ही कंटेंट है। इस किताब के अंदर हमने साल 2016 से लेकर 22 तक के रेलवे के 260 से ज्यादा जो सॉल्व्ड पेपर हैं वो आपको दिए हुए हैं। मतलब पिछले इतने सालों में रेलवे के जितने भी पेपर पूछे गए हैं, चाहे वो ग्रुप डी का हो, चाहे जेई का हो, एनटीपीसी हो, सबको कंपाइल हमने यहाँ पर करके दे दिया है। और इसके अलावा 3400 से ज्यादा, करीब 3500 रेलवे में पूछे जाने वाले बेहतरीन क्वेश्चन दिए हैं। इसमें खास बात यह है कि गणित, रीजनिंग, सामान्य अध्ययन मतलब जीएस और सामान्य विज्ञान मतलब साइंस, इन सभी के चैप्टर वाइज भी हमने टॉपिक कवर कराए हैं, टॉपिक वाइज भी क्वेश्चन कराए हैं और एग्जाम वाइज भी इसमें दिए हुए हैं। ये किताब अच्छी खासी मोटी किताब है, पूरा सॉल्यूशन इसके अंदर आपको मिल जाएगा। इस किताब का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से आप इस किताब को मंगा सकते हैं अपने घर अमेजॉन से ऑर्डर करके।
शुरू करते हैं करंट अफेयर। ये कौन सा मंत्रालय है जिसके द्वारा रीसेट प्रोग्राम हाल ही में लॉन्च किया गया है? तो इसको लॉन्च किया गया है ministry of youth affairs and sports के द्वारा, मतलब खेल मंत्रालय ने एक नया प्रोग्राम लॉन्च किया है जिसका नाम है रीसेट। यहाँ पर रीसेट का मतलब है retired sports person empowerment training. इस प्रोग्राम के अंतर्गत भारत सरकार की तरफ से यह फैसला लिया गया है कि 20 साल से लेकर 50 साल के उम्र के बीच के, मतलब इस ब्रैकेट के बीच के जो भी ऐसे स्पोर्ट्स पर्सन हैं जिन्हें खेल मंत्रालय की तरफ से मान्यता मिली है या फिर इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन की तरफ से रिकॉग्निशन मिला है या फिर उन्होंने स्टेट लेवल में खेला है या फिर नेशनल लेवल पे खेला है, इन सभी खिलाड़ियों को इसके अंतर्गत ट्रेनिंग प्रोवाइड करी जाएगी और ये ट्रेनिंग जॉब स्किल से रिलेटेड होगी। मतलब आने वाले समय में खेल से जुड़ी हुई अगर कोई भर्तियाँ निकलेंगी तो इन खिलाड़ियों को उसके लिए प्रोत्साहित किया जाएगा। और इस टाइम पे खेल मंत्रालय के मंत्री कौन है? ये है मनसुख मांडविया। इससे पहले ये हेल्थ अफेयर्स मिनिस्टर हुआ करते थे। ये कौन सा मंत्रालय है जिसके द्वारा एक पोर्टल लॉन्च किया गया है जिसका नाम है शी बॉक्स? तो महिलाओं के वर्क प्लेसेस में उनकी सेफ्टी के लिए ये पोर्टल लॉन्च किया गया है। तो इसको लॉन्च किया है ministry of women and child development ने। इस टाइम पर इस मंत्रालय को कौन संभाल रही है? तो इनका नाम है अन्नपूर्णा देवी। तो इन्हीं के द्वारा ये एक नया पोर्टल लॉन्च किया गया है। इस पोर्टल के अंदर हर वो महिला जो कि अगर इस तरीके की समस्या फेस कर रही है अपने ऑफिस में, फिर चाहे वो सरकारी ऑफिस हो चाहे प्राइवेट ऑफिस हो, अगर किसी भी तरीके का हैरेसमेंट किया जा रहा है, सेक्सुअल अब्यूज किया जा रहा है उन्हें, या फिर एनीथिंग ए टू जेड किसी भी तरीके का अब्यूज उन्हें किया जा रहा है, तो वो अपनी शिकायत इस पोर्टल पर रजिस्टर कर सकती हैं और इसका संज्ञान सीधे महिला और विकास मंत्रालय के द्वारा लिया जाएगा। और डायरेक्ट ये जो कंप्लेन होगी ये पुलिस को भी सौंपी जाएगी। और इतना ही नहीं, इस पोर्टल में उसका समाधान क्या किया गया है उसे आप डे टू डे ट्रैक भी करते रह सकते हैं। मतलब आपको पता लगता रहेगा कि हाँ, एफआईआर उस व्यक्ति के खिलाफ दर्ज कर दी गई है, अब कोर्ट में केस चल रहा है, अगर सुनवाई हुई है तो क्या हुआ है, ये सारी चीजें प्रॉपर इस पर ट्रैक किए जा सकेंगे। ये कौन सी दो कंपनी है जिन्होंने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सॉल्यूशंस तैयार करने के लिए आपस में पैक्ट साइन किया है? और ये जो एआई सॉल्यूशन तैयार करेंगे ये टेली कम्युनिकेशन कंपनी के लिए तैयार करेंगे, जैसे कि बीएसएनएल हो गई, एयरटेल हो गई, जियो हो गई, इन सभी कंपनीज के लिए। तो ये है इन्फोसिस। और इन्फोसिस तो भारत की सबसे बड़ी आईटी कंपनीज में से है ही है, आपको पता ही है। और इन्होंने एक अमरीकी कंपनी जिसका नाम है एनवीडिया, इनके साथ पैक्ट साइन किया है। एनवीडिया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ऊपर काम करने वाली कंपनी है। ये दोनों साथ मिलकर ऐसा सॉल्यूशन तैयार करेंगे जिससे कि टेली कम्युनिकेशन क्षेत्र में काफी बेहतर काम किया जा सके, क्योंकि आपको भी पता है फाइव जी का जमाना अब जा रहा है, अब सिक्स जी आने वाला है।
तो सिक्स जी में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की भी, भी जरूरत पड़ेगी ज्यादा से ज्यादा। इन्फोसिस की स्थापना 1981 में करी गई थी। इसका हेडक्वार्टर है बैंगलोर और इन्फोसिस के सीईओ हैं सलिल पारेख। कौन है? सलिल पारेख। एनवीडिया की बात करें तो उन्नीस सौ तिरानवे में स्थापना करी गई थी। इसका हेडक्वार्टर है कैलिफोर्निया और इसके प्रेसिडेंट हैं जेनसन हुआंग। क्या नाम है? Jensen Huang. 2024 की हुरून इंडिया रिच लिस्ट जारी करी गई है। इससे हमें यह पता लगता है कि एशिया में यह कौन सा शहर है जहां पर सबसे ज्यादा बिलेनियर हैं। वैसे आपको बता दूं पूरे एशिया में ये एक कौन सा शहर है जो कि बिलेनियर कैपिटल बन के उभरा है, तो इसमें नंबर वन पे रहा है मुंबई। मतलब केवल भारत ही नहीं, पूरे एशियन रीजन में जितने भी देश हैं उन सब में अगर देखा जाए तो मुंबई एक ऐसा शहर है जहां पर इस टाइम पे सबसे ज्यादा बिलेनियर निवास कर रहे हैं। इस टाइम पर पूरे मुंबई के अंदर 58 बिलेनियर्स हैं। सेकंड नंबर पे यहाँ पर दिल्ली रहा है। दूसरे नंबर पे मैं लिख देता हूं, दिल्ली में दूसरे नंबर पे सबसे ज्यादा बिलेनियर है। तीसरे नंबर पे हैदराबाद रहा है। वैसे तीसरे नंबर में पिछली बार बैंगलोर था, लेकिन बैंगलोर अब चौथे नंबर पे आ गया है। और पांचवें नंबर पे है चेन्नई। टॉप फाइव में भारत के ही शहर हैं। और पिछले वर्ष से इस वर्ष की तुलना में चाइना के अंदर जो बिलेनियर्स हैं उनमें 25% की गिरावट देखने को मिली है। यह कौन सा देश है जिसने 2024 की South Asian Football Federation under 20 championship अपने नाम कर ली है? तो ऐसा पहली बार हुआ है कि बांग्लादेश ने चैंपियनशिप जीती हो। बांग्लादेश ने फाइनल में नेपाल को 4-1 से हराया इसमें। इस बार की South Asian Football Federation under 20 championship Nepal में ही आयोजित करी गई थी। भारत इसमें पहले ही बाहर हो गया था और इससे पहले भारत क्या इसे जीत चुका है? जी हाँ, भारत तीन बार इस चैंपियनशिप को जीत चुका है। साल 2019 में हमने इसे जीता था, 2022 में फिर जीता है, फिर 2023 में भी इसको हमने जीता था। इस साल भारत पहले ही बाहर हो। एक परियोजना है जिसका नाम है वधवन बंदरगाह परियोजना, जिसका शिलान्यास प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया है। तो ये जो परियोजना है ये कहाँ पर स्थित है? तो इसको लॉन्च किया गया है पालघर से, महाराष्ट्र में पालघर से। और जो इसको सबसे पहले जो इसका अनाउंसमेंट किया गया था वो मुंबई से किया गया था, लेकिन ये जो पूरा प्रोजेक्ट है ये पालघर में स्थित है। अब देखिए वधवन बंदरगाह योजना का अंदाजा आप ऐसे लगा सकते हो कि यहाँ पर एक पोर्ट फैसिलिटी बनाई जा रही है। ये पूरे भारत की सबसे गहरी आ, समुद्री परियोजना होगी और एक तरीके से आप बोल सकते हो पूरे भारत में जितना भी एक्सपोर्ट इंपोर्ट होता है तो उसका गेटवे के रूप में माना जाएगा, मतलब उसका सबसे बड़ा द्वार ये माना जाएगा। और अंदाजा आप ऐसे लगा लीजिए इस प्रोजेक्ट का कि इसके लिए छिहत्तर हजार करोड़ की धनराशि आवंटित करी गई है केंद्र सरकार की तरफ से। तो आने वाले समय में यह जब बनके तैयार होगा पोर्ट प्रोजेक्ट, तो यह भारत का इंपोर्ट एक्सपोर्ट का सबसे बड़ा हब होगा। और अंदाजा ये लगाया जा रहा है कि करीब एक साल में ये दो मिलियन मीट्रिक टन वस्तुओं को आयात और निर्यात करने में मदद करेगा। इतना ही नहीं, जब यह बन के तैयार होगा तो 12 लाख लोगों को रोजगार मिलेगा डायरेक्ट और इनडायरेक्ट बेसिस पर। हाल ही में एक समिट आयोजित किया गया है। इस समिट का नाम है इंडस एक्स, या फिर अगर आप विच्छेद करके देखें तो आईएनडी का मतलब है इंडिया और यूएस का मतलब है अमेरिका, जाहिर सी बात है। तो यहाँ पर यही सवाल है कि ये डिफेंस के क्षेत्र में एक समिट आयोजित किया गया है कौन से दो देशों के बीच में। तो इंडेक्स का मतलब यहाँ पर यह है इंडिया एंड यूएस, भारत और अमेरिका के बीच में यह पैक्ट साइन हुआ है। और ये जो पूरा समिट है इसका मेन जेस्ट 9 से लेकर 10 सितंबर तक निकाला जाएगा। मतलब इसमें भारत और अमेरिका की तरफ से काफ़ी एमएसएमईज भी हिस्सा लेंगे और दोनों देश ये चाहते हैं कि आने वाले समय में डिफेंस के इक्विपमेंट्स को लेकर दोनों देश आपस में स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप के ऊपर काम करें, मतलब खरीदारी दोनों के बीच में डिफेंस सेक्टर के क्षेत्र में चलती रहे, जिससे कि व्यापार को बढ़ावा मिलेगा और दोनों देश सिक्योर भी होंगे। अमेरिका में इस टाइम पे राष्ट्रपति हैं जो बाइडेन। कौन है? Joe Biden। और यहाँ पे अगले महीने राष्ट्रपति पद के इलेक्शन होने वाले हैं और कयास लगाए जा रहे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप की सरकार आ सकती है इस बार। पहली ऐसी भारतीय महिला कौन बन गई हैं जिन्होंने पैरालंपिक्स में दो गोल्ड मेडल जीते हैं? So she is the one and only Avani Lekhara. ध्यान रखिएगा यहाँ पर पैरालंपिक्स की बात हो रही है, ठीक है। और इस बार के जैसे ओलंपिक्स पेरिस में आयोजित किए गए उसी तरीके से पैरालंपिक्स भी पेरिस में ही आयोजित किए जा रहे हैं। और पहले ही दिन अवनी लेखारा ने गोल्ड अपने नाम कर लिया। इन्होंने टोक्यो ओलंपिक्स का अपना रिकॉर्ड तोड़ दिया। टोक्यो ओलंपिक्स में इन्होंने फ्रेम बनाया था 249.6 सेट का, ठीक है। इस बार जो इन्होंने पॉइंट गेन किए हैं ये टू two forty nine point seven set का इन्होंने रिकॉर्ड बना दिया है। तो अपना ही रिकॉर्ड इन्होंने तोड़ दिया है और गोल्ड जीत लिया है। इनके अलावा भारत की तरफ से मोना अग्रवाल और मनीष नारवाल, जिन्होंने सेकंड और थर्ड रैंक हासिल करी है। भारत ने कौन से देश के साथ मिलकर पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए एक पैक्ट साइन किया है? तो यह पैक्ट भारत ने मलेशिया के साथ साइन किया है। मलेशिया और भारत के बीच में टूरिज्म वैसे भी पिछले समय से अच्छा होता चला आया है। इसकी मार्किंग आप ऐसे देख सकते हैं कि साल 2022 में मलेशिया की तरफ से करीब ढाई लाख लोग भारत में आए थे घूमने के लिए, और भारत की तरफ से भी हर साल काफी लाख लोग जाते हैं मलेशिया में टूरिज्म के लिए। दरअसल इस बार इसको एक नया आयाम दिया गया है। दोनों के बीच में एक नॉर्मल टूरिज्म का पैक्ट से हटकर प्रमोशन एंड मार्केटिंग के क्षेत्र में भी पैक्ट साइन किया गया है। इसके अलावा मेडिकल टूरिज्म को भी बढ़ावा दिया गया है, बिजनेस टूरिज्म को भी बढ़ावा दिया गया है। देखिए, अब आप सोच रहे होगे मेडिकल टूरिज्म क्या होता है। एग्जाम्पल के तौर पर।
जैसे कि मान लीजिए मलेशिया में एक नया रोग है मान लीजिए, या फिर कोई पुराना ही रोग है मान लीजिए, एग्जाम्पल के तौर पर मान लेते हैं कि कैंसर है किसी व्यक्ति को, ठीक है, तो वहाँ की सरकारें भारत के जो बेस्ट इंस्टीट्यूट्स हैं जो कि कैंसर की देखभाल करते हैं और क्योर करने का इससे काम करते हैं, तो उनके लिए मलेशिया की गवर्नमेंट रिकमेंड करेगी। और ऐसे ही अगर मलेशिया के अंदर कोई चिकित्सक पद्धतियाँ हैं तो भारत सरकार उनको भी भारत में प्रमोट करेगी कि भारत के लोग वहाँ पे जाके इलाज करा सकें। दूसरी चीज बिजनेस टूरिज्म है, तो ऐसे ही व्यापार को बढ़ावा देने के लिए भी टूरिज्म को भी प्रमोट यहाँ पर किया जाएगा। मलेशिया की कैपिटल है कुआलालंपुर और यहाँ के प्रधानमंत्री हैं अनवर इब्राहिम। क्या नाम है? अनवर इब्राहिम। कौन से राज्य के मुख्यमंत्री हैं जिनके द्वारा स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी का उद्घाटन किया गया है? तो खेल विश्वविद्यालय का उद्घाटन नीतीश कुमार के द्वारा किया गया है बिहार में। और खास बात यह है कि भारत में इस तरीके की पहली बार खेल यूनिवर्सिटी बनाई गई है। तो इसमें ऐसा खास क्या है, देखिए इससे पहले भी कई खेल यूनिवर्सिटी बनाई जा चुकी हैं, इसमें खास यह है कि इस यूनिवर्सिटी के अंदर एक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स भी है। अभी तक जितनी भी आ, खेल यूनिवर्सिटी बनाई गई थी उसमें स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स नहीं था। और इतना ही नहीं, अच्छा खासा बड़ा है ये कॉम्प्लेक्स। इस कॉम्प्लेक्स के अंदर 24 तरीके के इंडोर और आउटडोर गेम्स खेले जा सकेंगे। अपार्ट फ्रॉम दिस 24 बेड का एक हॉस्पिटल भी बनाया गया है इसी यूनिवर्सिटी के अंदर, जिसमें कि खेल जगत से जुड़े हुए कोई खिलाड़ी जो कि इंजरी वगैरह से ग्रसित है उसको भी यहाँ पर टेक केयर किया जाएगा। और बिहार में गवर्नर कौन है इस टाइम पे? यह है राजेंद्र वी अर्लेकर। कौन है? राजेंद्र वी अर्लेकर। ये कौन सा संस्थान है जिसको आरबीआई के द्वारा अप्रूवल दे दिया गया है कि अब ये स्वतंत्र रूप से सेल्फ रेगुलेटरी ऑर्गेनाइजेशन के रूप में कार्य कर सकेंगे? तो ये है financial association for consumer empowerment. तो इनको हरी झंडी दे दी गई है आरबीआई की तरफ से कि अब आप स्वतंत्र रूप से फाइनेंस टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में बेहतर कार्य करेंगे। इस तरीके की जो कंपनियाँ होती हैं वो फाइनेंशियल सर्विसेज के लिए टेक्नोलॉजी बनाने का काम करती हैं। एग्जाम्पल के तौर पर आज की डेट में जैसे कि आप पेटीएम यूज कर रहे हो या गूगल पे यूज कर रहे हो, तो इनके पीछे एक टेक्नोलॉजी तो यूज हो रही है ना, तो ये टेक्नोलॉजी इसी तरीके की फिनटेक कंपनीज ही देती हैं। आरबीआई की स्थापना 1935 में करी गई थी। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई और इसके गवर्नर हैं शक्तिकांत दास। साल 2023 में Shaktikanta Das governor of the year चुने गए थे। इस प्रोजेक्ट का क्या नाम है जिसको इंडियन आर्मी के द्वारा स्पर्श पेंशन सिस्टम के अंतर्गत लॉन्च किया गया है? तो इंडियन आर्मी ने एक नया प्रोजेक्ट लॉन्च किया है जिसका नाम है प्रोजेक्ट नमन। क्या नाम है? प्रोजेक्ट नमन। और इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत इंडियन आर्मी इस बात को प्रॉपरली ट्रैक करेगी कि जो भी पेंशनर्स हैं आर्मी के अंदर, ठीक है, इतना ही नहीं और उनकी जो फैमिलीज हैं।
मतलब बहुत सारे ऐसे हैं जो कि कहीं ना कहीं वीर गति को प्राप्त हो चुके हैं, तो उनके घर को अब पेंशन मिलती है उनकी। तो अल्टीमेटली कहने का मतलब यह है कि यहाँ पर एक डिजिटल सिस्टम लॉन्च किया गया है जिसमें कि पेंशन्स को ट्रैक किया जा सकेगा, ठीक है, कि अगर पेंशन बंदी है तो अभी कितना टाइम और लग जाएगा उसमें, या फिर कितने दिन में आपको आगे पेंशन मिलने लगेगी, या फिर तुरंत अगर कोई रिटायर हुआ है तो उसे पेंशन के लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट अपलोड करने पड़ेंगे, वो सब कुछ एक ही इसी मॉनिटर सिस्टम में आपको मिल जाएगी फैसिलिटी। इसका उद्घाटन Indian army chief Upendra Dwivedi के द्वारा किया गया है। और क्या बता सकते हैं अभी कुछ टाइम पहले ही इंडियन नेवी के एडमिरल कौन अपॉइंट किए गए थे? अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए। वैसे अभी कुछ टाइम पहले इंडियन कोस्ट गार्ड के डायरेक्टर जनरल भी अपॉइंट किए गए हैं, इनका नाम है राकेश पाल। चलिए मैं ही बता देता हूं, नेवी के एडमिरल दिनेश कुमार त्रिपाठी अपॉइंट किए गए थे। नई बात यह है कि 5 सितंबर टीचर्स डे के दिन मैं Static GK और कंप्यूटर का fresh and live batch start कर रहा हूं, स्पेशली सीजीएल और सीएचएसएल के मेंस बैच के रूप में। तो आप में से वो सभी स्टूडेंट जो कि इस बार जिन्हें लग रहा है कि आप मेंस तक पहुंचेंगे प्री क्वालिफाई करके, तो आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। यह बैच आपके मेंस एग्जाम से पहले ही खत्म हो जाएगा। 24/7 रिकॉर्डिंग्स अवेलेबल रहेंगी, इसमें सारी पीडीएफ होंगी। आज की डेट में आपको पता ही है जीएस में सबसे बड़ी समस्या है Static GK, और आपके लिए स्पेशली कंप्यूटर्स हर बार समस्या बन के उभरता है। मेंस में लास्ट टाइम भी अभी देखे गए थे कि क्वेश्चन बन रहे थे, उसी तरीके से इस बार तो आपको पता ही है प्री केवल क्वालिफाई है, तो जो कुछ भी होना है वो मेंस की ही मेरिट से होना है। तो इस वजह से ध्यान रखें कि ये कॉर्नर आपका छूटने ना पाए। अपार्ट फ्रॉम दिस आप किसी भी और एग्जाम की अगर तैयारी कर रहे हैं तो आप उसके लिए भी Static GK और कंप्यूटर यहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। हाल ही में भारत की दूसरी nuclear ballistic missile submarine launch करी गई है। इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है आईएनएस अरिघात। क्या नाम है? आईएनएस अरिघात। और इसका उद्घाटन डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह के द्वारा किया गया है विशाखापत्तनम से। विशाखापत्तनम इंडियन नेवी की ईस्टर्न फ्लीट कमांड है। और आपको पता है जो पहली बैलिस्टिक मिसाइल सबमरीन लॉन्च करी गई थी, इसका नाम क्या था? इसका नाम था अरिहंत। तो अरिहंत हमारी पहली सबमरीन है, अब दूसरी हो गई है अरिघात, और अगले साल ही तीसरी भी लॉन्च करी जाएगी। उसका नाम क्या होगा? नाम होगा अरिदमन। क्या नाम होगा? अरिदमन। ठीक है। वैसे जो अरिघात लॉन्च करी गई है इसकी रेंज है 750 किलोमीटर। ये 750 किलोमीटर तक अपने टारगेट को आसानी से डिस्ट्रॉय कर सकती है। हाल ही में प्रोजेक्ट सी बर्ड जो है इसके डायरेक्टर जनरल के रूप में कौन अपॉइंट किए गए हैं? तो यह हैं वाइस एडमिरल राजेश धनखड़। अब से प्रोजेक्ट सी बर्ड की कमान इनके हाथों में होगी। और अब सवाल ये उठता है कि प्रोजेक्ट सी बर्ड है क्या? देखिए यहाँ पर प्रोजेक्ट सी बर्ड जो इंडियन नेवी ने लॉन्च किया था, इसका मेन उद्देश्य ये है कि तमिलनाडु के अंदर एक नेवल बेस है जिसका नाम है कारवार नेवल बेस, ठीक है। तो पहले ये नेवल बेस काफी छोटा था, अब जरूरतों के चलते और सिक्योरिटी रीजंस के चलते इसको बड़ा करने की बात चल रही थी कि इसको एक्सपेंड किया जाए। तो ये जो कारवार नेवल बेस है उसको बड़ा किया जा रहा है। इसी प्रोजेक्ट का नाम है सी बर्ड। तो अब इसकी पूरी देखभाल करेंगे राजेश धनखड़, और ये एक स्पेशलिस्ट हैं इंडियन नेवी में नेविगेशन के। इन्होंने जो कमीशन ये इंडियन नेवी में हुए थे सन 1990 में हुए थे ये कमीशन। अपार्ट फ्रॉम दिस इनको गैलेंट्री अवार्ड नौसेना मेडल से भी सम्मानित किया जा चुका है साल 2015 में। रिसेंटली सीआईएसएफ के नए डायरेक्टर जनरल कौन अपॉइंट किए गए हैं? सीआईएसएफ जिसको बोलते हैं सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स, ये एक पैरामिलिट्री फोर्स है और भारत के अंदर जितने भी इंस्टीट्यूशंस होते हैं बड़े-बड़े, या आप बोल सकते हो गवर्नमेंट के जो इंस्टीट्यूशंस हैं, जैसे कि एयरपोर्ट्स हो गए, मेट्रोज हो गई, इन सभी की जिम्मेदारी सिक्योरिटी की सीआईएसएफ के ही हाथों में होती है। तो अब से इसके नए डायरेक्टर जनरल होंगे राजविंदर सिंह भट्टी। क्या नाम है इनका? राजविंदर सिंह भट्टी। और भट्टी साहब ने किसको सक्सीड किया है? तो इन्होंने जिनकी जगह ली है ये है एस के सिंघल। क्या नाम है? एस के सिंघल। और सीआईएसएफ की स्थापना 1969 में करी गई थी। इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली। 2024 का नेशनल चेस चैंपियनशिप आयोजित हो चुका है और इसको इस बार किसने जीता है? इस बार नेशनल चेस चैंपियनशिप की इकसठवीं एडिशन लॉन्च करी गई थी, तो इसको जीता है कार्तिक वेंकट रमन ने। किसने? कार्तिक वेंकट रमन ने। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखें। और इनको पुरस्कार के साथ 6 लाख रुपए की प्राइज मनी भी मिली हुई है इसके अंतर्गत। रिसेंटली ये कौन सी राज्य सरकार है जिसने महिलाओं के लिए विवाह की न्यूनतम आयु बढ़ा दी है? तो ये राज्य सरकार कौन सा है? तो ये है हिमाचल प्रदेश सरकार। हिमाचल प्रदेश सरकार ने फैसला लिया है कि अभी तक 18 वर्ष न्यूनतम आयु हुआ करती थी महिलाओं की शादी के लिए, अब इसको बढ़ाकर 21 कर दिया है। मतलब कहने का यह है कि हिमाचल प्रदेश के अंदर अब किसी भी महिला की शादी अगर 21 वर्ष से कम की आयु में होती है तो उसे इलीगल करार दिया जाएगा। इसके लिए महाराष्ट्र की विधानसभा में कुछ टाइम पहले prohibition of child marriage bill launch किया गया था और इसको स्वीकृति दे दी गई है, जिसकी वजह से अब यह कानून बन गया है। महाराष्ट्र में मुख्यमंत्री हैं सुखविंदर सिंह सुक्खू। क्या नाम है? सुखविंदर सिंह सुक्खू। और यहाँ के गवर्नर हैं शिव प्रताप शुक्ला। में गोवा शिपयार्ड के द्वारा मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट के अंतर्गत पॉल्यूशन कंट्रोल वेसल एक लॉन्च किया गया है। इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है समुद्र प्रताप। क्या नाम है? समुद्र प्रताप। और ये इंडियन नेवी को नहीं दिया जाएगा, ये इंडियन कोस्ट गार्ड को दिया जाएगा, ठीक है, आईसीजी को। और देखिए ये एक अलग तरीके का वेसल है, ये नॉर्मल आप वॉर के लिए वेसल नहीं बोल सकते हो या सिक्योरिटी पर्पज से इसको नहीं बोल सकते हो। ये पॉल्यूशन कंट्रोल वेसल है। मतलब कहने का यह है कि ये समुद्र की जो सीमा रेखाएँ हैं हमारे देश से सटी हुई, उनको क्लीन करने का काम करेगा ये दरअसल, ठीक है। तो समुद्र प्रताप नाम ध्यान रखिएगा। बनाया गया है इसको गोवा शिपयार्ड के द्वारा और इसको लॉन्च भी किया गया है गोवा से ही। और इसकी लंबाई की अगर बात करें तो ये करीब 115 मीटर लंबा है और चौड़ाई की बात करें तो साढ़े सोलह मीटर ये चौड़ा है और ये एक बार में 4170 टन कैरी कर सकता है वजन अपने साथ। इसमें एक बार में 14 ऑफिसर अपॉइंट होंगे और 115 सेलर्स इसमें काम करेंगे। गोवा शिपयार्ड लिमिटेड की स्थापना सन उन्नीस सौ सत्तावन में करी गई थी। इसका हेडक्वार्टर है गोवा के अंदर वास्को डगामा और यहाँ के चीफ मैनेजिंग डायरेक्टर हैं ब्रजेश कुमार उपाध्याय। अब मेरा आज का सवाल है आपसे, आप में से कितने लोग बता सकते हैं कांग्रेस की पहली महिला प्रेसिडेंट कौन थी? कमेंट बॉक्स में जल्दी से लिखकर बताइए। Static GK की आप किताब मंगा सकते हैं, इसका भी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। एग्जाम इंजन एप्लीकेशन में आप मेरा जीएस जीके का फाउंडेशन बैच अवेल कर सकते हैं। इस बैच में मैंने history, polity, geography, science, economics, computer सब कुछ कवर किया हुआ है। साथ में वन लाइन क्रैश कोर्स और पिछले पाँच सालों के एमसीक्यूज भी आपको कवर कराए हुए हैं पीवाईक्यूज के रूप में। और इस बैच के डायरेक्ट लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। डिस्क्रिप्शन में आपको सारे लिंक मिल जाएँगे या फिर आप एप्लीकेशन में भी जाके डायरेक्टली कर सकते हैं। अच्छा, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है एक और, आ, क्योंकि अगस्त का महीना खत्म हो चुका है तो अगस्त की मंथली मैगजीन अगर आपको करंट अफेयर की चाहिए तो ये फ्री ऑफ कॉस्ट है। एग्जाम इंजन एप्लीकेशन में जाइए और वहाँ पर पीडीएफ वाले ऑप्शन के अंदर जब आप जाएँगे तो वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। और ये प्रिंटेबल फॉर्मेट में है जिसमें पूरे अगस्त के सारे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर हैं, जैसे कि अपॉइंटमेंट्स हो गया और मिलिट्री एक्सरसाइज हो गई, बुक्स एंड ऑथर हो गए, अवार्ड एंड ऑनर हो गए, ये सब कुछ उसमें आपको मिल जाएगा। Thank you so much, have a nice day, take care, bye bye. आपका दिन मंगलमय हो। आज रात में नौ बजे से मॉक टेस्ट यूट्यूब पर स्टार्ट, तो नौ बजे मिलना मत भूलिएगा आज रात में यूट्यूब में।